Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. बीते कुछ सालों में भारत के नॉर्थ इंडिया में एक गैंगस्टर काफी फेमस हुआ है जिसका नाम है लॉरेंस बिश्नोई। और वैसे भी जब सोसाइटी में कोई आदमी फेमस हो जाता है तो उस नाम के साथ बहुत सारे लोग आ जाते हैं अपने नाम को जोड़ने के लिए, ताकि उस नाम के सहारे से थोड़े बहुत वो सोसाइटी में नंबर बना सकें। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उस नाम का इस्तेमाल करके थोड़े बहुत पैसे भी कमाना चाहते हैं। यहाँ से लगभग चार या पांच दिनों से हमारे सामने एक नाम आना शुरू हो जाता है जो नाम रहता है vikas yadav. और एज पर मीडिया रिपोर्ट ये भारत के एक्स रॉ के एजेंट भी रह चुके हैं। vikas yadav का नाम सीधे आके जुड़ता है Gurpatwant Singh Pannun के असैसिनेशन के केस में। इस वीडियो में हम समझेंगे कि vikas yadav का नाम किस तरीके से Gurpatwant Singh Pannun के असैसिनेशन में आ रहा। यहाँ से अगर हम Gurpatwant Singh Pannun और vikas yadav के बारे में बात करें तो हमारे सामने दो सिचुएशन आता है। एक तो एक नहीं बहुत बार Gurpatwant Singh Pannun भारत को तोड़ने की बातें कर चुका है और पॉसिबली भारत को हर तरीके से वो डिस्टर्ब करने की बातें भी कर चुका है। और साथ में आपको आज भी बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जहां पे Gurpatwant Singh Pannun openly Air India के फ्लाइट्स को उड़ाने की वो बातें करता है और किसी भी तरीके से एयर इंडिया के फ्लाइट को ना लेने की भी वो बातें करता है। तो हमारे सामने इतने तो एविडेंसेस जरूर हैं जिस एविडेंस के इस्तेमाल करके हम Gurpatwant Singh Pannun को एक ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दें, लेकिन नहीं। जहां पे बात आता है यूएस कनाडा का, तो यूएस और कनाडा इन सब लोगों को एक अपने एसेट की तरह इस्तेमाल करते हैं ताकि वो सामने वाले देश के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर सके जब भी उनको समय उस हिसाब से महसूस होगा तब। यहाँ पे आप एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन को इमेजिन करें कि अगर यही Gurpatwant Singh Pannun यूएस को थ्रेटन करता तो क्या अब तक ये जिंदा रहता? तो जवाब है शायद नहीं। और अब तक Gurpatwant Singh Pannun को एक ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया जाता और किसी भी तरीके से ये जिस भी देश में होता उस देश के ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर क्रिएट कर दिया होता कि वो देश मजबूर हो जाता इस आदमी को यूएस को सौंपने के लिए। लेकिन यहाँ पे आप दोबारा से देख सकते हैं कि यूएस से बड़ा हिपोक्रेट देश कोई और दूसरा हो ही नहीं सकता। जहां तक हम बात करें vikas yadav के बारे में, तो लास्ट ईयर दिसंबर के महीने में vikas yadav को Delhi Police के द्वारा अरेस्ट किया जाता है। पिछले साल जब Delhi Police के द्वारा vikas yadav को अरेस्ट किया जाता है तो इसके ऊपर एक बहुत ही गंभीर चार्ज होते हैं और एज पर Delhi Police ये रोहिणी बेस्ड एक बिजनेसमैन को किडनैप करते हैं और किडनैप करने के बाद उससे कुछ फिरौती या इसी टाइप के कुछ डिमांड्स वगैरह को किया जाता है। ये एग्जैक्टली स्टोरी शुरू होता है दिसंबर ग्यारह को, जहां पे vikas yadav क्या करता है कि ये रोहिणी बेस्ड आदमी को कॉल करता है और कॉल करके उसे दिल्ली के ही लोधी रोड के आसपास वो उसे मिलने के लिए बुलाता है। और जब ये दिल्ली बेस्ड आदमी वहां पहुंचता है vikas yadav से मिलने के लिए, तो vikas yadav ऑलरेडी अपने एक साथी के साथ था, जहां पे वो इस बिजनेसमैन को मारता है, पीटता है और साथ में ये भी कहता है कि उसे लॉरेंस बिश्नोई ने एक कॉन्ट्रैक्ट दिया है जिस कॉन्ट्रैक्ट के तहत वो इस बिजनेसमैन को मारेगा। यहाँ पे इस बिजनेसमैन को मारा तो नहीं जाता है, लेकिन जो भी वो बिजनेसमैन उस वक्त उनके पास एसेट्स वगैरह होते हैं, जैसे कि सोने के चेन वगैरह हो गए या जो भी वो उस वक्त ऑर्नामेंट्स वगैरह पहन के थे, उस वो सभी चीज को vikas yadav और इसके एसोसिएट के द्वारा छीन लिया जाता है। और साथ में ये भी धमकी दिया जाता है कि अगर किसी भी तरीके से ये बिजनेसमैन पुलिस के पास जाके कंप्लेन करेगा तो उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे वो भी काफी खतरनाक होंगे। दिमाग में एक बहुत ही बेसिक सवाल आ सकता है कि आखिर में ये vikas yadav और ये बिजनेसमैन के आपस में दोस्ती कैसे हुई। जो मीडिया रिपोर्ट्स सजेस्ट कर रहे हैं उसके हिसाब से दिल्ली बेस्ड बिजनेसमैन इसके अपने कुछ बिजनेसेस चलते हैं वेस्ट एशिया में, यानी कि मिडिल ईस्ट में। तो इसी दौरान क्या होता है, vikas yadav और इस बिजनेसमैन की जो मुलाकात होती है वो किसी पार्टी फंक्शन में होता है। तो उसके बाद दोनों एक दूसरे के नंबर्स को एक्सचेंज कर लेते हैं और जो बिजनेसमैन के द्वारा एलिगेशन लगाया गया है vikas yadav के ऊपर, वो ये कहा गया है कि vikas yadav अपने आप को एज एन अंडरकवर एजेंट इस बिजनेसमैन के सामने प्रेजेंट करता है और साथ में ये बिजनेसमैन किस तरीके से ऑपरेट करता है, इसके क्या बिजनेसेस हैं और इस पूरे दौरान वो किस तरीके से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करता है, इन सब के ऊपर vikas yadav का काफी खास ध्यान था। क्योंकि लास्ट ईयर के दिसंबर 11 को vikas yadav और इसके एसोसिएट्स के द्वारा इस बिजनेसमैन से छिनतई की जाती है, तो उसके बाद एफआईआर दर्ज होता है और उसी को लेके दिसंबर 18 तारीख को Delhi Police के द्वारा vikas yadav को अरेस्ट कर लिया जाता है, जहां पे इसके ऊपर कुछ चार्जेस वगैरह लगाए जाते हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी होते हैं, अटेम्प्ट टू मर्डर होते हैं। लेकिन उसके बाद उसे मार्च के महीने में फिर बेल मिल जाता है। अगर यहाँ पे दिमाग में सवाल ये आ रहा कि आखिर में vikas yadav ये kidnapping का प्लान को क्यों करता है, तो ऐसा लग रहा है कि vikas yadav किसी तरीके से एक फाइनेंशियल क्राइसिस में था और जहां पे वो जिस एसोसिएट का मदद लेता है वो भी ऑलरेडी एक फाइनेंशियल क्राइसिस में था। और एज पर Delhi Police जो एसोसिएट को हायर करता है vikas yadav, उसके कुछ पुराने गाड़ियों के बिजनेसेस हैं। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि vikas yadav के पास भी ऐसा लग रहा है कि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट थे और सेम सिचुएशन ये जो एसोसिएट था उसके साथ में भी था, तो दोनों के सिचुएशन सेम थे। और ये जो बिजनेसमैन था vikas yadav ये कहता है कि जब वो पहली बार इस बिजनेसमैन से मिलता है तभी ऑलरेडी इसके दिमाग में ख्याल आने शुरू हो जाते हैं कि इस बिजनेसमैन से किसी भी तरीके से पैसे वसूला जाए। तो आई होप कि यहाँ से हमें एक बात तो समझ में आ गया कि vikas yadav जो है वो किसी भी तरीके से एक इनोसेंट आदमी नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये कहीं से नहीं होता है कि vikas yadav का कोई रोल है Gurpatwant Singh Pannun के असैसिनेशन में। अब क्योंकि vikas yadav का नाम आता है Gurpatwant Singh Pannun के असैसिनेशन के मामले में, इसीलिए थोड़ा सा हम ये भी जान लेते हैं कि आखिर में vikas yadav के ऊपर कौन-कौन से चार्जेस लगाए गए हैं गवर्नमेंट ऑफ यूएस के द्वारा। तो ये जो चार्जेस लगाए गए हैं बाय गवर्नमेंट ऑफ यूएस वो ये है कि हायर अ हिटमैन, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्ट किलर को हायर करने का जो चार्जेस है वो लगाया गया है, मर्डर फॉर प्लॉट लगाया गया है और मनी लॉन्ड्रिंग भी लगाया गया है। तो जो गवर्नमेंट ऑफ यूएस का स्टेटमेंट या उनके जो नैरेटिव है उसके हिसाब से ये है कि vikas yadav हायर करता है निखिल गुप्ता को और निखिल गुप्ता को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि वो Gurpatwant Singh Pannun को यूएस में मार दे। लेकिन जब vikas yadav के द्वारा निखिल गुप्ता को हायर किया जाता है तो निखिल गुप्ता एक हिटमैन को हायर करता है और जो मीडिया रिपोर्ट सजेस्ट कर रहे हैं वो ये है कि जिस हिटमैन को निखिल गुप्ता हायर करता है वो हिटमैन जो होता है वो यूएस का अंडरकवर एजेंट होता है। तो जो बातें लीक हुई है वो यहीं से लीक हुई है, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था वो एक यूएस के ही ऑफिसर या उसके ही लोगों को दिया गया था। और इस पूरे प्रोसेस में जो बात मालूम पड़ रही वो ये है कि vikas yadav मेन कॉन्स्पिरेटर था और वो Gurpatwant Singh Pannun को मारने के लिए कुछ हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स वो खर्च किया था या खर्च करना चाह रहा था, जहां पे कुछ एडवांस के तौर पे वो पंद्रह हजार डॉलर्स भी देता है। यहां से भी एक बात क्लियर ये नहीं हो रहा कि vikas yadav को आखिर में ये क्या पड़ी थी कि वो Gurpatwant Singh Pannun को मारे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.